साल तोहसा 24 की मचचवेटेट फिल्म कलकी 2898-80 के ट्रेलर रिलीस कर दिया गया है फिल्म को लेकर फैंस की बीट काफी बस बना हुआ था और अब ट्रेलर आने के बाद वो काफी ज़ादा एक्साइटेड हो गए है फिल्म कलकी 2898-80 के ट्रेलर में प्रभास, अमिताब बच्चिन, दिपिका पादुकोन, दीशा पाटनी की जलक देखने को मिल रही है और सभी ने इंप्रेज भी कर दिया है तो दोस्तों वही नाक अश्विन के डारेक्शन में बनने वाली फिल्म के ट्रेलर का एक एक सिन काफी जबरस नजर आ रहा है फिल्म के ट्रेलर को देखकर अंदाजा लगाया ज़ा ही सकता है कि कलकी 2898-80 में काफी वीएपेक्स देखने को मिलने वाला है आये जुआनते हैं कि प्रभास अमिताबच्चन देपेका पादुकोन दीशा पाटनी के फिल्म कलकी 2898-80 में क्या खास है फिल्म कलकी 2898-80 के ट्रेलर की शिरुवात में काशी नगली दिखाई जाती है और अमिताबच्चन नसर आते हैं और उन्होंने लोगों का ध्यान अपनी और खीचा है फिर वही दिपेका पादुकौन की जुलक देखने को इस ट्रेलर में मिलती है फिर प्रभास एकदम दमदार एंट्री मारते हैं वही आखरी में कमल हासन की जलक ने लोगों को काफ़े एकसाइटेर कर दिया है फिल्म की कहानी महाभारत के कुछ हिस्सों को दिखाया जाएगा इसमें अश्वत थामा का किरदार अमिताब बच्चन निभाती भी नज़र आने वाली है फिल्म के ट्रेलर को एक-एक सीन धमाके तार है फिल्म में काफी ज़दा व्येफेक्ट कर स्कमाल किया गया है इसे काफी पसंद भी किया जा रहा है नाग रश्वन के डारेक्शनल बनने वाले फिल्म कल की 2898-80 में प्रभास अमिताब बच्चिन, तिपिका पादुकों, दिशा पाटनी और कमल हसन महत्वपुन भूमिका में नज़र आने वाले है फिल्म कल की 2898-80, 27 जून जो 2024 को सिनेमा घौर में फ्रीज होने के लिए पूरी तरह से तयार है और जिसको देखने के लिए फांस भी बेस अब इसे कर रहे हैं इंपिजार वेल बेते दिनों खबर आई थी कि फिल्म कल की 2898-80 को देखने के लिए ना सिर्फ भारत ही बलकी वीदेश में भी लोग काफ़ी एक्साइटेड हो रहे हैं इस बंद को लेकर युएस में जबर इस तरह से एडवांस विकिंग भी हो रही है तो दोस्तों को लेकर क्या है आपकी राय दिपिका पादुपोर्ण प्रभास और अमिताबच्चिन की फिल्म कल की 2898-80 का ये ट्रेलर आपको कैसा लगा है और ट्रेलर देखने के बाद इस फिल्म को लेकर आप कितने एक्साइटेड है वेल कमें इस नच्च्च में बताना बिल्कुल भी न भूले और हमारे चैनल को जरू सब्सक्राइब करें